तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
अगला question, is it possible to add two vectors of unequal magnitudes and get zero? देख लेते हैं यार, मान लो फोर्स ही समझ लेते हैं, अगर इधर मैं पाँच न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूँ और मान लो दूसरा वेक्टर मेरा पता है टेन न्यूटन है, तो अगर मैं बिल्कुल भी अपोजिट डायरेक्शन में लगा दूँगा तब भी ये कैंसिल आउट नहीं करेंगे, नेट फोर्स लेफ्ट में फाइव न्यूटन आएगा। So is it possible to add two vectors of unequal magnitude जिनका मैग्नीट्यूड अलग अलग है and get zero? No, it's not possible. पहले का आंसर है नहीं, कुछ भी कर लो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है, कुछ भी कर लो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है। अगला क्या है, is it possible to add three vectors of equal magnitudes and get zero? Yes, अगर वो प्लेनर है, हाँ, तो क्या दो वेक्टर्स को, आ, दो वेक्टर्स जिनका मैग्नीट्यूड अनइक्वल है क्या उनसे हम zero ले सकते हैं? नहीं ले सकते, है ना, कुछ भी कर ले नहीं लेंगे, उनका कुछ ना कुछ रिजल्टेंट निकल के आएगा। पर अगर तीन वेक्टर्स हो जाएँगे तो हाँ ये पॉसिबल है, अगर तीन वेक्टर्स हों, क्योंकि अगर तीन वेक्टर्स तुम अनइक्वल मैग्नीट्यूड के ले भी रहे हो तो अगर वो एक ट्राइंगल बना रहे हैं ना, अगर वो ट्राइंगल बना रहे हैं मतलब उनका नेट zero है ना। अगर इसको डिस्प्लेसमेंट के टर्म में सोच सकते हो, तुम यहाँ से यहाँ तक टू मीटर गए, फिर टेन मीटर गए, फिर लेट से नाइन मीटर गए, अगर वो एक क्लोज ट्राइंगल बनाएँगे तो हाँ उनका सम zero हो सकता है। तो दूसरे का आंसर है यस।